studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों दुनिया को एक और बहुत बड़ा शौक लगा है और ये काफ़ी चिंता का विषय हो सकता है, वो मैं आपको वीडियो में बताऊंगा। लेकिन आपने इन्फ्लुएंजा वायरस के बारे में सुना होगा, इन्फ्लुएंजा ए, ये ज़्यादातर बर्ड्स को ही होता है और इसीलिए हम इसको बर्ड फ्लू भी कहते हैं। और क्या हुआ है कि उसमें से एक जो बर्ड फ्लू है that is H5N2, WHO ने कंफर्म किया है इसकी वजह से जो पहली डेथ है वो मैक्सिको के अंदर देखने को मिली है। ये आप खबर देख सकते हो, WHO confirms first human death from H5N2 variant bird flu in Mexico. और इसी को थोड़ा डिटेल में हम समझेंगे, काफी कुछ आपको जानने को मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा आप में से जो भी लोग UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हैं, हमारा जो नया जीएस फाउंडेशन बैच है वो परसों से टेंथ ऑफ जून से स्टार्ट हो रहा है। जैसा कि आप देख सकते हैं ये तीनों लैंग्वेज में से कोई भी अगर आपको चूज करना है वो आप ले पाओगे। इसमें आपको सभी प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू पूरी तैयारी कराई जाएगी और साथ ही साथ इसमें आपको 18 UPSC के जो बुक्स हैं वो डिलीवर किए जाते हैं आपके घर तक, पर्सनल मेंटरशिप मिलता है, टेस्ट सीरीज, सभी लाइव क्लासेस होते हैं। तो बेसिकली ये वन स्टॉप सोल्यूशन है। अगर आप 2025 की तैयारी कर रहे हैं तो ये आपके लिए बेस्ट बैच होने वाला है। ज्वाइन करने के लिए हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए या फिर कमेंट सेक्शन में लिंक है और आपको यूज करना है ये कोड ANKITLIVE, ताकि आपको मैक्सिमम जो discount है वो मिल सके किसी भी कोर्सेज में। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको भी आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि खबर क्या आई है, क्यों हम इसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं। बेसिकली वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, इन्होंने अभी रिसेंटली कंफर्म किया है कि 59 ईयर ओल्ड पर्सन की मृत्यु मैक्सिको के अंदर देखने को मिली है and it is because of the strain of bird flu जो कि है H5N2। मतलब अभी तक पूरे दुनिया में कभी भी H5N2 की वजह से किसी की मृत्यु नहीं हुई थी। और यहां पर आप देख सकते हो बताया यह जा रहा है कि जिस पर्सन की मृत्यु हुई थी वो ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अप्रैल को हुआ था, लेकिन कंफर्मेशन अभी हुआ है। लेकिन प्रॉब्लम की बात क्या है? प्रॉब्लम की बात यह है कि जिस पर्सन की मृत्यु हुई है ना 59 साल के, अ, पुरुष की, तो यहां पर उसका कोई भी कॉन्टैक्ट पोल्ट्री के साथ नहीं था, मतलब बाकी एनिमल्स के साथ नहीं था। तो ये सबसे ज्यादा चिंता का विषय है। अभी तक ये देखने को मिलता था कि अगर कहीं एक आध केस आते थे पूरे दुनिया में बर्ड फ्लू की वजह से किसी पर्सन को इन्फेक्शन हुआ है, तो वो पर्सन ज्यादातर पोल्ट्री में इन्वॉल्व होता था, एनिमल्स के साथ इन्वॉल्व होता था, तो वहां से वो ट्रांसमिट होता था। लेकिन वो तो इन्वॉल्व ही नहीं है यहां पर, तो उसके बावजूद भी उसको इन्फेक्शन होना और उसकी मृत्यु हो जाना, ये सबसे बड़ी चिंता है। तो चलो थोड़ा सा और समझते हैं। सबसे पहले ये इन्फ्लुएंजा होता क्या है। देखो, इन्फ्लुएंजा को कॉमन टर्म में फ्लू कहा जाता है एंड बेसिकली ये वायरल इन्फेक्शन है, वायरस की वजह से होता है और ये डायरेक्टली आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम पर इन्फेक्ट करता है। अगर आप इन्फ्लुएंजा वायरस की बात करें तो इसको तीन मेन ग्रुप्स में डिवाइड कर सकते हैं, एक है ए, बी और सी। और इसमें से अगर आप देखोगे जो टाइप ए इन्फ्लुएंजा है ये सबसे ज्यादा सीरियस होता है और इसी की वजह से आउटब्रेक्स और डिजीज देखने को मिलती हैं। अब क्या है कि इन्फ्लुएंजा ए वायरस का भी अगर आप देखिए तो 131 डिफरेंट सब टाइप्स आपको देखने को मिलेंगे। अब 131 में से अगर आप देखोगे तो दो को छोड़ दो तो बाकी सभी बर्ड्स को इन्फेक्ट करते हैं और इसीलिए हम इसको बर्ड फ्लू भी कहते हैं। I hope आपको समझ में आ गया होगा कि ये टाइप ए इन्फ्लुएंजा वायरस को बर्ड फ्लू क्यों कहा जाता है। इट इज because कि 131 जो डिफरेंट सब टाइप्स हैं उसमें से दो को छोड़कर बाकी सभी बर्ड्स को इन्फेक्ट करते हैं। और यहां पर भी एक और चीज ध्यान रखिएगा, जो इन्फ्लुएंजा ए वायरस है इसमें आपको दो प्रकार के प्रोटीन देखने को मिलते हैं। आपको याद होगा कोरोना वायरस के समय हम काफी बात करते थे ना, इसका जो क्राउन है, जो ऊपर वाला पार्ट होता है, तो वहां पर उसको प्रोटीन से बना होता है ये। तो ये दो प्रकार के प्रोटीन आपको इसके सरफेस पे देखने को मिलते हैं। एक है हीमाग्लूटिनिन एच और दूसरा है न्यूरोमिनिडेज that is N, H और एन, और यहीं से आपका अलग-अलग डिफरेंट सब टाइप्स निकल कर आता है। बेसिकली अगर आप देखोगे तो एच के भी 18 डिफरेंट सब टाइप्स हैं और एन के भी लगभग 11 डिफरेंट सब टाइप्स हैं। और इसी के कॉम्बिनेशन से अक्सर आपने देखा होगा कभी H five, N six, H six, N, मतलब अलग-अलग सब टाइप्स आपको इसी प्रकार से कॉम्बिनेशन में देखने को मिलते हैं। और क्या होता है कि इनमें से कुछ जो है, मतलब ज्यादातर जो है वो बर्ड्स को इन्फेक्ट करते हैं और बाकी जो हैं वो मैमल्स को, जैसे पिग्स, डॉग्स, हॉर्सेज या फिर ह्यूमंस को भी कई बार इन्फेक्ट कर जाते हैं। अगर हम बात करें इसके नेचुरल होस्ट के बारे में कि इस वायरस का नेचुरल होस्ट क्या है, तो ज्यादातर वाइल्ड एक्वेटिक बर्ड्स देखने को मिलते हैं। लेकिन क्या है कि भले ही उनके अंदर ये पाया जाता है, लेकिन उनको ऐसा कोई बीमार नहीं करता है बर्ड्स को, वो अपना जैसा चलना है वो चलते रहते हैं। लेकिन जब ये ह्यूमंस को इन्फेक्ट करते हैं तब ये घातक साबित होते हैं। अब जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये अलग-अलग कॉम्बिनेशंस में हो सकते हैं, मैंने आपको बोला ना 131 डिफरेंट सब टाइप्स होते हैं, तो इसमें से कितने ऐसे हैं जो ह्यूमंस को इन्फेक्ट करते हैं वो मैं आपको बताता हूं। जैसे कि मैंने आपको बोला एच होता है और एन होता है, इसके कॉम्बिनेशन से बनता है। तो एच के तीन प्रकार एच वन, एच टू और एच थ्री, ये ह्यूमंस को इन्फेक्ट कर सकते हैं। और साथ ही साथ एन टाइप्स के अगर आप देखोगे तो एन वन और एन टू ये ह्यूमंस को इन्फेक्ट कर सकते हैं। और प्रेजेंटली आप देखिए इस समय कई बार आपने देखा होगा सीजनल फ्लू की बात होती है कि इस समय सीजनल फ्लू चल रहा है, तो वो ज्यादातर एच वन एन वन और एच थ्री एन टू की वजह से होता है। और कई बार एपिडेमिक्स जैसी चीजें भी देखने को मिली हैं, वो मैं आपको आगे बताऊंगा। लेकिन आप कह सकते हैं कि यहां पर ये वाले जो सब टाइप्स हैं एच वन एन वन और एच थ्री एन टू, तो इनको कई बार ह्यूमन फ्लू भी क्या कहा जाता है रैदर देन बर्ड फ्लू, क्योंकि ये ह्यूमंस को काफी इंफेक्ट करते हैं। इनफैक्ट मैं आपको थोड़ा सा इतिहास बताता हूं कि यहां पर जो इन्फ्लुएंजा ए वायरस है वो कई बार पेंडेमिक भी लाता है, जैसे अभी कोविड पेंडेमिक हमने देखा था। मैं आपको एग्जांपल बताऊं तो H one N one Spanish flu कोई भूल नहीं सकता है, 1918 में बहुत बड़ा पेंडेमिक आया था। उसके बाद एच टू एन टू की वजह से एशियन फ्लू आया था 57-58 में। उसके अलावा एच थ्री एन टू की वजह से हांगकांग फ्लू आया था 1968 में। और याद होगा अगर आपको भारत में भी, स्पेशली दिल्ली में और कई इलाकों में बताया जा रहा था एच वन एन वन, ये 2009 में देखने को मिला था, जिसको हम स्वाइन फ्लू भी कहते हैं। खैर, अगर हम इसके सिम्टम्स की बात करें, ये नॉर्मल रेगुलर जो फ्लू होता है ना उसकी तरह ही देखने को मिलता है, जैसे फीवर हो गया, कफ हो गया, मसल हो गया, मतलब जो कोविड के समय कुछ हुआ था ना, कुछ वैसा ही सिम्टम्स आपको इसमें भी देखने को मिलेगा। लेकिन अब क्वेश्चन यहां पर यह है कि मैक्सिको में ये जो डेथ हुई है किसकी किसकी वजह से? एच फाइव एन टू की वजह से। ये इतना बड़ा चिंता का विषय क्यों है? सिंपल सी चीज है, मैंने आपको स्टार्टिंग में भी बताया था कि जिस पर्सन की मृत्यु हुई 59 ईयर ओल्ड पर्सन की, उसका कोई भी लेना देना नहीं था एनिमल से, मतलब कि ना तो वो कोई पोल्ट्री में वर्क कर रहा था, ना एनिमल्स के पास ऐसा कोई गया था। मतलब ये क्या दिखाता है? ये दिखाता है कि कहीं ना कहीं उस पर्सन को ये जो वायरस फैला है वो किसी दूसरे ह्यूमन से हुआ होगा। लेकिन आज तक ये कभी देखने को नहीं मिला कि ये जो इन्फ्लुएंजा ए टाइप के वायरस होते हैं वो ह्यूमन टू ह्यूमन भी इन्फेक्ट करते हैं। देखो कोविड में तो हम यही स्टैब्लिश कर रहे थे ना, कोविड में यही देखा गया कि ह्यूमन टू ह्यूमन इन्फेक्ट हो रहा था। तो यहां पर अगर मान लो इसी तरह से ये ह्यूमन टू ह्यूमन इन्फेक्ट करता रहा और वायरस ने अपना रूप बदल लिया, आपने देखा होगा ना म्यूटेशंस होता है, एक शरीर में जाता है फिर दूसरे शरीर में जाता है, तो म्यूटेट होता रहता है। और अगर ये घातक हो गया, बहुत तेजी से फैलने लगा, तो वो दिन दूर नहीं जब पूरे दुनिया के अंदर एक और पैंडेमिक देखने को मिल सकता है। तो यहां पर आपको समझना है कि ये जो एवियन इन्फ्लुएंजा है ये जूनोटिक डिजीज है, मतलब it can be spread from animals to humans. लेकिन धीरे धीरे जो खबरें आ रही हैं ये ह्यूमन टू ह्यूमन भी स्प्रेड होगा, तो ये बहुत ज्यादा प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। क्योंकि देखिए हम पोल्ट्री इंडस्ट्री की बात कर रहे हैं, इंटरनेशनल ट्रैवल की बात कर रहे हैं, आज के डेट में तो चीज़ें ग्लोबलाइज्ड हो रखी हैं, तो ये पूरे दुनिया में आसानी से फैल सकता है। तो इसके ऊपर हमें थोड़ा सा ध्यान देना काफ़ी जरूरी है। खैर यहां पर आपके मन में एक और क्वेश्चन आ सकता है कि क्या पहले कभी ऐसा इंस्टेंस हुआ है बर्ड फ्लू का जो कि ह्यूमंस में गया है? मैं आपको बता दूं, खुद दिल्ली में भी आप देखोगे तो पहली मृत्यु हुई थी 2021 में। मैंने इसको इसको लेकर एक वीडियो भी बनाया था, मुझे याद है कि दिल्ली में 11 साल के लड़के की यहां पर मृत्यु हुई थी और एम्स में उसका इलाज चल रहा था। तो ये हुआ था बेसिकली एच फाइव एन वन की वजह से, ये ध्यान रखिएगा आप, एच फाइव एन वन ये भी क्या है, ये आपका बर्ड फ्लू ही है, ये भी ह्यूमंस में ज़्यादातर देखने को नहीं मिलता है, लेकिन ये वाला रिसेंटली कई ऐसे केसेस आए हैं, सिर्फ दिल्ली में नहीं दुनिया में भी आप देखोगे। इनफैक्ट मैं देख रहा था अभी रिसेंटली ऑस्ट्रेलिया में भी ये वाला केसेस आया। मतलब वो चीज़ें जो कभी ह्यूमंस में फैलती नहीं थी उनकी संख्या अब धीरे धीरे बढ़ती जा रही है। और अब ये वाला जो प्रॉब्लम हुआ ना एच फाइव एन टू का, ये दिखाता है कि कहीं ना कहीं हमें थोड़ा सा चिंता करने की आवश्यकता है, इसके ऊपर ध्यान देने की आवश्यकता है। खुद डब्ल्यू एच ओ ने भी इसके बारे में बोला है। डब्ल्यू एच ओ ने कहा है कि अगेन यहां पर हमें डायरेक्ट कॉन्टैक्ट डेड बर्ड्स के साथ, जो बीमार बर्ड्स हैं उनके साथ नहीं रखना चाहिए। इसके अलावा यहाँ पर जो भी आप प्रोडक्ट खा रहे हो उसको अच्छे से प्रॉपरली कुक करके खाना चाहिए, पोल्ट्री से जो भी प्रोडक्ट आप खा रहे हो। इसके अलावा हमें रोबस्ट सर्वेलेंस की आवश्यकता है। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि आखिरकार ये जो H5N2 bird flu जो फैला है ह्यूमन में और मृत्यु भी हो गई है, ये काफी चिंताजनक है। आप क्या सोचते हो इसको लेकर मुझे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हैं इनमें से कौन सा डिजीज, ये जो लिखा हुआ है इनमें से कौन सा डिजीज जो है it is caused by protein deficiency? इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग-अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी बैच चाहते हैं, you can simply use this code ANKITLIVE to get maximum discount. And I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।